हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कुछ हिंदी सेंटेंसेस का अंग्रेजी बनाना सीखेंगे। ओके, एक चिड़िया का बच्चा एक पेड़ से गिरा। यह पास्ट का सेंटेंस है, पास्ट इंडेफिनिट। ओके, इसमें कोई कार्य का होना बताया जा रहा है सभी सेंटेंसेस में, इसलिए और साथ ही यह अफर्मेटिव सेंटेंसेस हैं, मतलब इसमें कोई कार्य हो रहा है, नेगेटिव या इंट्रोगेटिव सेंटेंस नहीं है। ओके, अफर्मेटिव सेंटेंस में वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगता है, जैसे कि यहाँ पर हमने लिखा है। ओके, साथ ही इसमें कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिनके इंग्लिश वर्ड है, हमने यहाँ नीचे वीडियो में आप देख सकते हैं लिखा हुआ है स्क्रीन पे। ओके, तो एक चिड़िया का बच्चा एक पेड़ से गिरा। एक चिड़िया का बच्चा की अंग्रेजी होगी a baby bird fell down from a tree. Second form लगा है फॉल फेल। ओके, राजू और मोना ने चिड़िया के बच्चे को पाया। Raju and Mona found the baby bird. यहाँ पर द का यूज करेंगे, अ बेबी बर्ड नहीं, द बेबी बर्ड, क्योंकि एक बार हम बेबी बर्ड का यूज कर चुके हैं। तीसरा सेंटेंस है वे चिड़िया के बच्चे को एक पिंजरे में रख दिए। They put, second form of put is put. Okay, they put the baby bird in a cage. Okay, cage means होता है पिंजरा। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पे नीचे लिखा हुआ है केज मीन्स पिंजरा। ओके, कुछ चिड़िया चिड़ियों चिड़िया के बच्चे को आज़ाद करने आई। Some birds came to free the baby bird. वे पिंजरे को एक चूहा के पास ले गईं। They took the cage to a rat. यहाँ पर द केज होगा क्योंकि एक बार हम केज का यूज कर चुके हैं, और अ रैट होगा क्योंकि रैट का यूज पहली बार किया जा रहा है इस पूरे कहानी में। They took the cage to a rat. चूहे ने पिंजरा काटा और चिड़िया के बच्चे को आज़ाद किया। द रैट, यहाँ पर ए रैट अब नहीं कहेंगे क्योंकि दूसरी बार हम चूहे का यूज कर रहे हैं। The rat cut the cage, यहाँ पर फिर से द केज क्योंकि तीसरी या चौथी बार यूज कर रहे हैं द केज को। The rat cut the cage and freed the baby bird. If you like the video, please share and subscribe. Thanks for watching.